सेंग रिहा करो बंदी सेंग रिहा करो देख देख पांच की जीतर राज करेगा जूलते निशान रहे सेंग रिहा करो देख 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 कि एकिוט हम लग एकिपु कर सबंदेघस हैं हां मिसे नपिती हैं हां लगए कुप्प उनकर, वां एकिक उनकर कर देता गया वो ग्यारा बंदर सिगे जना नू रहा कीता गया टाइम सोख इंडिया दी पच्ची तरीक दी खबार दे मताबक ओस फिलकिस बानों दे बिंड दे सारे लोगा ने राल के जाके को देखो फंगलाव साब कती दर उसी मोर्चा लाया और बड़े शांत में तरीके नहीं मैं समझा की दिलीवर की तर्तिते जिते सेख ज़दा विपार कर चंट्राइं हटा उसे बंदीर सिंगा ती गाल होना बड़ी बड़ी गाल लागा गया गुरू साब गुरू आपको समझा असरा रहके और एजड़ा मोर्चा लागा उन्हें करीव निकल के आई दिली बच्चे बहुत सारी यहां सेंग स्वामा बहुत सारे जथे तार्म जथे हैं उस्तों बाद अंडवीजिनल जड़े लोग सी के जिना ने एस स्पोर्ड किती है और आनवाले समय में से को बढ़ और गेडियां भी साधी नार साम जथे मंदियां उन्डा पदर प्रक्राइब और बंदी सेंग शाड़ी आसा बंदी सेंग गुरू साब करवा करने के जिला तो बार रहा है तो तरह कि नहीं नहीं शड़े जारे तो किस तरह मैं समझा कि सरकार दी सदी बदमाशी आगिया क सरकार एक पासी ता बलातकारिया नो और तेन साल दी बिलकसमानों दी बच्की नो का दे के पटए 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 के मारन माले बंद्रा नो शाड़ दी आगे गुजरा सरकार बड़ी शर्म दी कर ला है और साठा सेर्चक जनता बच्टी गेडिया कि का हिंदू दिया मुसल् और दूसरी कर दें कि सरकार यह तरही ही पक्षपाय कर देगी फिर ओगाली यह नहीं किता जवाब मिलेगा ना नूँ ए जए ना जेदा गार्स ने पेले वितरा किता लिए जर्वार साथ तेंक रणा के तो पर लाके काश्चा घ्टाइब और गूरु ताइस गाओव तरले मारंडे थारे आप जुड़ो जुड़ी ते आप बोधे बोधी होएगे कांगर सी जेड़े बंदे सखाना तका करने के उनदा यही हाँ पंजाब जी सरकारागी ओधे दैर खेते के जड़ा है कि वो माफ कर दना मिनों लगदा नियागा पंजाब सरकार ता वो गोंगुलों ते मिल्टी चाड़ेगी कदे कोई जेव कतरा चाड़ता किदे चोर चका चाड़ता मैं करना कि पंजाब सर्व अलान करे ना असी पाईट मुलान करें और यहना उस्था खाण करें पंजाब जो यह यह सोता है यृव काणि हुए वह सबस्कुला मैं करें तो चुतियां कि एले पहले चूटियां मिल दिया नहीं मिल दिया होना है और इंसाब सिखाना करना जरी गाल कारता है है वह अगला कदम फिला करके जहदा साथ रहे होगो उटा करते हैं याया और असी जंतरमंतर देवेता प्रोग्राम कर रहे है और असी पर्दारमंतरी आपर एक चिछेटी देड़े जा रहाए है और एस चिछी देवेक्द डिवेज दिमांड करने जा रहे है कि ये प्रिजन क्मिशन बढ़ना चाहिए तरा नेशनल प्रिजन बढ़ना चाहिए नियुक्तर शूखदार लोग ने उते नाश जेल सुदारा फैदा चो के पैरोल फिला यंदे ने और रहाई विला यंदे पर साधे से बंदिया तो फैदा निक्तर निमिल दा मनुख्या प्रणा हैं कि वन्हें कुछे पधाने को यॉच divert्म, और आपना केट करेंस कर लोगा अए अधी इंसाब पसंद लोग ने प्रदर्शन उना तो अलाग है एक जथे बंदी कार रही है जिदा कोई सियासी मंतव नहीं है वेदा मंतव सिरफ और सिरफ बंदी सिंगा तरी आई वास्ति चूज रहे हैं दिल्ली देमें चैसा कोई संगठन नहीं है कोई पार्टी जने कती दिन तक लगा तर मोर्चा लाया बुरु किरपा करें का कोई कारवाई कराने से मर्थर वांगे मैं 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 इसमें जरे हां कि दो तारामा चाल रही है ने पारादे वेच किते ना किते और जड़े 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 रसूखदार स्यासी रसूख वाले ने पैसे वाले ने और सब्सक्राइब लेकिन बंदी सेंटर ने जो नोटिफिकेशन जारी किता सी ओडर सी कि तुसी बंदी सिंग अपना टैर्रिस अक्टिवीटी याल राज रहानी कार सकता सब्सक्राइब कर सकते जो गुजराल सरकार ने बलात करें उसे निन पंदरा अगस्तनु उसे अजादी दम्रत में सब्सक्राइब किता नजाज किता गल्त किता विरोध किता बार बार मामला सरकारा इच्छा शक्ति दे फस्या वाया और सरकारा लटकारिया ने लमकारिया ने साड़ा हाक मनदा जो नैशनल हुमरेड कमिशन नियम ने उकलियर के दिने कि अनुनी तरीके ना लड़ांगे सियासी तरीके ना लड़ांगे और जोड़ी यह जागरुक करने वेच कामियाब रहे हैं कि मिना हजारा लोग साथ ना जुड़ेया उनना नंबर ने साथ यह को लाए ने लोग समर्थन कारने इस मुद्देगा तो गुरू किरपा करेगा हुए में ने साथ होगा जहां भी अट्याचार होगा अरने रहा कारुआ साथ के वाहित कि हे लिए करने चन्द मिलें कर साथ चलेंगे साथों यह बाद ese B कि नो बंदी सिंग है एक 1990 से बंद है साथ लोग 1905 में से बंद है और एक साथी 1907 में से बंद है अब आप लगाईए कि एक को 25 साल जो बाकी और हैं उनको 27 साल साथ लोगों को और एक व्यक्ति को 32 साल हो गए मतलब कोई सीमा भी होती है और अभी तक उनके खिलाप आरोबी सिद्र नहीं हुआ है तो आरोबी सिद्र नहीं हुआ है कब तरक लेकि जाएंगे मुकदमों को एक बास सोच यह जरा कि कल वो लोग मुकदमे में बर्य हो जाएं तो यह जो उनके 25 साल 27 साल 32 साल जेल में गुज़रे हैं उनके परिवारों ने जो भूगता है जो अपमान समाज में होता है कि एक वेक्ति अपराद में बंद है उसका दंड कौन ढुकतेगा कौन है उसके लिए जिम्मेदार किसके जिम्मेदार कौन मुवज़ा देगा जबकि कानून कहता है आप अगर देके समविधान को पढ़ें तो पुलिस अगर पकड़ के ले जाती है 24 घंटे के अंदर उसको कोट में पेश करना पड़ता है अगर नह पेश नहीं की जाएगी तो टेक्निकल ग्राउंड पर उसको छोड़ा जाएगा वो गैर कानूनी उसकी जो एक कस्टडी हो जाएगी और यहां 25 साल से लेकर 32 साल तक लोगों को जेल में बंद किया हुआ अन्याय की कोई सीमा है क्या यह अदालतों को दिखाईने देता क्या यह सरकार को दिखाईने देता क्या कोई ऐसा नियम नहीं बनाना चाहिए क्या कोई ऐसी कमेटी नहीं बनानी चाहिए ताकि जिसकी सारी जो सजाव अगरा है उसके हिसाब से उसको तुरंत रिहा कर जाना चाहिए जैसे वो खतम हो जाए सवाल आप पर यह बनता है कि कारण कोई भी रहा हो क्या है कारण कुछ भी हो हत्या ठीक है क्या आरोप सिद्ध हुआ है जो आप कह रहे हैं आप यह कह रहे हैं कि उन्होंने हत्या की है मैं यह कह रहा हूं कि क्या आरोप सिद्ध हुआ आरोप सिद्ध नहीं हुआ और कानून हमारा कहता है कि चाहे सो के सो गुनहगार छूड़ जाए वो एक व्यक्ति के मैं कोई फरक नहीं पड़ता है करता है वो वो कहता है कि चाहे सो के सो गुनहगार छूड़ जाए लेकिन एक भी बेगुना को सजा नहीं होनी चाहिए और अभी शिर जगतार सिंग हवारा साप पर आरुफ सिद्ध नहीं हुआ तो इसका मतलब यह है कानू ना गई यह भी कहता है कि जब तक सिद्ध ना हो हर व्यक्ति निर्दोश है तो क्या मतलब इसका मतलब एक निर्दोश व्यक्ति को जो कानून ही कह रहा है सम्विधान ही कह रहा है कोट जिस पर चलती है और कोट कहती भी है सुप्रिम कोट ने कही बार कहा है कि बेल is a rule and rejection is acceptance यानि कि बेल देना एक नियम है और बेल को मना करना ये एक अपवाद है एक काउंट करोगे तो उसके हिसाब से तो इनकी सजा जिनको 25 साल की सजा जो काट चुके हैं वो सजा 35 साल से भी जाद होगी जेल मैनुवल के हिसाब से आप देखो उसे जारा पढ़के क्योंकि उसमें जैसे बोलते ना आम भाचा में दिन और रात काउंट होते हैं तो इसी तरह से और दिन और रात काउंट होने का मतलबी है अगर एक साल कोई व्यक्ति जेल में सजा काट रहा है तो लगबग मानिये कि तीन महीने और समझोड जाते हैं यानि उसमें एक साल के हिसाब से वो 15 महीने की सजा उसमें काट ली है जिस तरह से बिल्कसबानों के 11 दोश्म के रहा किया गया उससे पहले सांसद प्रग्या ठाकरों के रहा किया गया इसको कैसे देखते हैं निश्यतरुप से ये भेदभाव है उसी के संबन्द में ये सारी सीज़े हैं कि एक तरफ आप ऐसे वापराधी को रिहा कर रहे हो जो बाकादा बंब अटेक में बंब के हमले में अपराधी और उस पर जब सारी सीज़े हो गई जब मुकदमा चला है उसके बाद उस टाड तरफ महिने की गर्बवती महिला के साथ में सरेयाम गैंग रेप किया उसके परिवार के तेरे लोगों की हत्यागी तीन साल की बच्ची को पूरी तरह से मारा उनको आपने छोड़ दिया कहरें कि आप उनका वेवार अच्छा है तो आप जगतार सिंग हवारा साब का विव संसकारी थे जाती और धर्म से कोई संसकारी नहीं होता संसकारी होता है अपनी सिक्षा से अपने संसकार से अपने आचनर से और वो सामने दिखता है और यह जाती इससे जो आज साफ ही बात हो रही है कि इस देश में कहने के लिए संविधान है कहने के लिए कानून है लेकिन जो लागू हो रहा है वो मनुवादी कानून ही लागू हो रहा है तब ही ब्रहम्मण की बात आई मैं आपको दिखा सकता हूँ इतने ब्रहम्मण जो अपराद में जिनका कोई मुकाबला नहीं है आप सब भूले तो नहीं होंगे जब एनकाउंटर हुआ था उसका विकास एकचा से और संसकारी होता है अपने आछरंड से अपने चरितर से ऊपने कहा है कि भारूर पर्ली साल हो गए बद्र में पर्रीज साल आप 24 साल ऊगए लेकिन आदमी को आफ बेलो तो दें आप कम सेखंग बेल पतुर यहां करें कुए आप यहई कहते हैं कि जब तक सितना हो जाए हर स्विक्ति निर्दोश है तो हम तो कानून की बात कर रहे हैं हम कोई आपसे भीक नहीं माग रहे हैं यहां पे जितने होता है सरकार का नहीं होता है कानून के पृती सम्विधान के पृती तो और यह तो और बड़ा जगन्य अपराद मैं इसे रहाइवह नहीं कहुंगा यह तो बहुत बड़ा जगन्य अपराद सरकार ने किया है उन 11 के 11 को छोड़के जबकि वो गुजरास सरकार ही कहती है 2018 में उसने कानून बनाया है कि जो रेप और हत्या के बलातकारी है अपरादी है उनको 30-30 साल से पहले नहीं चोड़ा जाएगा आपने 18 साल में छोड़ दिया उनको तो ये जो दोहरा चरित्र है या कानून का जो दोहरा रंग ये सरकार अपना रहे है उसी के प्रति लड़ाई है उसी के लिए संगर्ष है नहीं देखे सरकार के लिए जो डर है वो डर बहुत साप है ये जो लड़ाई है ये जो सारी चीज़ें ये राजनितिक बंदी है एक व्यक्ति आप सोचे कल्प न कीजिए एक व्यक्ति जिसको जथेदार बनाने के लिए दस लाक लोग आएं वो अगर ये बात कहते हैं कि ये हमारा जित्तदार है उसके प्रिती और कितने लोग होंगे आप समझे कि मैं तो बहुत साब कह सकता हूँ अगर वो बहार आ जाते हैं तो पंजाम में उनके अलाब कोई नहीं होगा सारी सरकारों को सूपरासाब हो जाना वो जिसको कहेंगा तो ये सब कुछ राजनीतिक और सियासी है सारी अधिये हम इंसाफ और बराबरी की मांग कर रहे हैं जो भारत के समिधान का सोल और रू है हम यह कह रहे हैं कि बंदी सिंगों के उपर जो इल्जाम है और जगतार सिंग हवारा साहब जत्तिदार साहब कतो में वकील हूँ तो मुझे उनके उपर इल्जामात का भी पता है तो आज तक सुप्रीम कोर्ट से उन्हें सजा नहीं हुई तो वो कानून की नजर में अभी तक बेगुना है जिन लोगों को रेप के केस में चोटी चोटी बच्चियों के रेप के केस में हजारों लोगों को मार देने की साजिश के केस में सुप्रीम कोर्ट तक से सजा हो चुकी है जिनको राजीव जी को मारने वाले लोगों को सुप्रीम कोर्ट तक से सजा होने के बाद छोड़ा गया है तो क्या इंसाफ और बराबरी का तकाज़ा यह नहीं है कि बंदी सि वोके हक मारी हो रही है उनके जो हक के इसाब से अवी सब को बाहर होना चाहिए था वो नहीं है बाहर तो ये दिमांड एक जाइस दिमांड है ये समयधानिक दिमांड है ये दिमांड ऐसी है कि भारत इससे मजबूत होगा क्योंकि किसी भी community को minority community को खास तोर पे ऐसा नहीं लगना चाहिए और minority community भी कौन सी, sick community जिसने इस देश के लिए सबसे ज्यादा कुर्बानिया दियें, उनको ऐसा नहीं लगना चाहिए, कि हमसे हमारी community के लोग हैं, तो उनके साथ भेदबाव हो रहा है, जिन लोगों ने ज्यादा जगनने अपर मनाएं जुड़ी हुई है, उनके साथ ज्यादती हो रही है, ऐसा message नहीं जाएं, तो इस public perception के बारे में क्या सोचते हैं, देखें, मैं वकील हूँ, समिधान का मानने वाला हूँ, मैं public perception की बात नहीं कर रहा हूँ, और ये public perception important नहीं है, public perception ये important है, कि एक ही जगा पे, एक ही स्थिती में दो लोग या दो ग्रूप्स खड़े हैं, तो एक ग्रूप के साथ अन्याएं नहीं होना चाहिए, इस public perception को होना चाहिए, और, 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 सबसे महत्पून बात ये है, कि क्या सुप्रीम कोट ने अब इन लोगों को सजाएं दी हैं, नहीं दी, फिर ये जेलों में क्यों हैं, सुप्रीम कोट बार-बार इस बात को कह चुका है, कि अगर, अगर पूरा जो ट्रायल, कानूनी प्रक्रिया है, वो खतम होने के चांस नहीं है, तो आदी सजा के बाद ही छोड़ देना चाहिए, ये बार-बार बात कही ज सवाल, पब्लिक परसेप्शन किसकी क्या है, वो देखिए, ऐसा है कि पब्लिक परसेप्शन बनाने के लिए बहुत सारे लोगों की वेस्टिट इंट्रेस्ट भी होते हैं, जो आपने सवाल पूचा है, वो एक वेस्टिट इंट्रेस्ट है, वो इस बात को कह सकता है, बर ह हमारा जो सवाल है, जो हम डिमांड कर रहे हैं, वो खालिस है, प्योर है, एकदम ऐसा है जो निश्पक्ष है, हम कोई ऐसा पब्लिक परसेप्शन नहीं डेवलब करना चाहते हैं, जो निश्पक्ष ना हो, ये जो हम बात कर रहे हैं, वो निश्पक्ष है, समिधानिक है, नहीं है बाकि जिसको अपनी जो भावनाय रखनी है वो रखे कुछ लोग यह भी भावनाय रखते हैं कि इंसान को इंसान से बड़ा होना चाहिए छोटा होना चाहिए यह मनुवाद की परसेप्शन है तो जो मुठ्री पर लोग मनुवादी हैं वो तो ऐसा भी सोचते हैं उन सब बातों में हमें नहीं जाना है बराबरी और इंसाफ की बाग करें अगर इमानदारी से जो इंसाफ सच्चाई और हमारे देश का समिधान मानने वाले लोग हैं अगर वो इमानदारी से जो हमारे समिधान में रास्ता दिखाया है पीस्फुल प्रोटेस्ट का अगर सुप्रीम कोट राश्टपती सरकार भी काम ठीक ना करें तो हमारे समिधान ने बावसाब डॉक्टर भीमरा ओंबेटकर ने खास तोर पे कमजोर वरगों को ये रास्त करें मतलब न्याय की रक्षा करें तो जंता को आगे आना है जत्तार सिंग हवारा साब जो जत्यदार हैं अकाल तक्त के उनको मानने वाले दुनिया बर में इतने लोग हैं अगर वो इमानदारी से प्रोटेस्ट शुरू करें आज से तो तीन मैना बहुत लंबी तारिक है बहुत जल्दी वो सब लोग बंदी सीन बार रहे हैं आप लोग तो कहते हैं कोर्ट पे विश्वास नहीं है हमने ऐसा कब कहा हमें नियाय विवस्ता पे सबसे ज्यादा विश्वास है पैसी स्टी और माइन आटिस को यह जो दबाव हो रहा है ना इन नियाय विवस्ताओं देखो जेड़ा ए बंदी सिंगा दे रहाई बास ते एक मीने तो ती जुलाई तो कती जुलाई तो ती अगास्ते तक मोर्चा चलिया ए बंदी सिंगा दे रहाई बास ते मोर्चा लाया सी ता के संगता जागरू को हो जान उननो पता लगे बाकी जेड़े सिखां दे पर उना दी रिहान्या नहीं हो रही है एक पास से ओ एंभी जिना दी जिस तरह सोदा साथ है उनु उमर के दी दो सजामा उंदियां बलादकार चे कतल दे के सांवे चे पर उनु डेड़ साल बादे फरलो मिल दी है जेड़ी कनून तोरी ते गैर कनून नी है फरलो दा हको उन पासे बिल्ड को माननो है जरी ओदा केस है कोड़ बनों जरी सजा मिली शी ओस जामी आजे पूरी नहीं हो उमर कैसे सजामीली इसी उना नू पर संकार हो ना दी पकी रहाई करती हो ना कि ना सरो सर्ट का देस करके एना जरी न्यापाल का न उस चो शिखां दबसवाश उता जा रहे हैं क्योंकि सानु अन्साफ नहीं मिर रहे हैं जे देश बास्ते बहुत चिंताड़ा भी सा जे न्यानपाल का एसे तरह मुख दर्श के बनके देख दी रही हैं भी जेड़े ओदे खैसले सुनाये में हैं पामें जीनू उमर कैद देती उमर कैद दो भी डबल कट चक तन साले कटी हैं उना दी पकीर हान्या हो रही हैं एस करके न्यापाल का जो जेड़ा कट गीनती हैं दा बसवास हो जेड़ा ओन बाड़े समेच चिंता दा विसा होएगा ए देश नू टुटर देक नारे जाके खलावेगा हूँ एस करके कोर्टा नू अंसाब देना चाही देखो जेड़ा प्लीटिकल हुए हूँ मैं गाल तुसी गल करिया बादल काली दाल दे समय जोना दी दास साल का दस साल सरकार रही है पजाब चे पार ओना दी पाईवार सरकार सेंटर चे भीजे पी रही है ओस भीजे पी सरकाच सिमर्त कोर बादल मिनिश्टर रही है और रहा ता की जहदार जकतार सेंट हवारा नू जड़ा बंदा हके त्यूंके 2015 चे जिनने ओना दे दिलीदे केसी ओख़त्म हुचुके पर उना नू पंजाब ट्रांसपर नहीं करया जा रहा है एस करके आज जो बंदी सिखा दी कित करें दो मुद्ध बंदी उना जाज है और नहीं दिन मजबूरी है जडी पंजाब चौना दिया जडी साख ओ डॉनो चुकी ए ओनो बहाल करके तढले जे ले रही है कोई कदंदा दिखाबा करिया हुच एक गवं दो भाने आनक ज को बंदी संगा करें दी अमदर दी है जब नहीं नाम और चाच लाया हो नहीं है तरह करके अपनी स्कदान नो कभूए चितते वर जागे